हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद एंड स्वागत आपका pkm special classes में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में यहाँ पर हम देखने वाले हैं कि सहायक बोरिंग टेक्नीशियन का जो documents verification होने वाला है, इसमें आपको क्या चीज़ें यहाँ प्रिपेयर करके रखनी है और बाकी कैसे डॉक्यूमेंट को सेट करना है, यानी किस डॉक्यूमेंट के बाद आपको कौन सा डॉक्यूमेंट लगाना है। तो बिल्कुल भी वीडियो को स्किप मत करिएगा, ध्यान से वीडियो को देखिएगा। और इसके दो पार्ट आएंगे, दूसरे पार्ट में हम इसके जो फॉर्म को डाउनलोड करके जो फिलअप करना है सेकंड पार्ट में उसको बताएंगे, और पहले पार्ट में यहाँ पर हम बात करेंगे कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आप रेडी करके इसके चार कॉपी जो है तैयार कर लीजिए। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पर सबसे पहले बात कर लेते हैं, जब आप डॉक्यूमेंट तैयार कर रहे हैं तो वहाँ पर आप एक सीरीज बनाएं कि पहला सेट जैसे बना रहे हैं तो पहले सेट में आप क्या रखें, क्योंकि चार कॉपी यहाँ पर बनानी है, चार कॉपी बनानी है यानी चार सेट बनाना है। तो पहले सेट में आपको रखना है टेंथ की मार्कशीट, उसके बाद टेंथ की सनद, ठीक है, टेंथ की मार्कशीट हो जाएगी, टेंथ की सनद पहले स्टेप पे हो जाएगा। यानी करना क्या है, आपको उल्टे रखना है, यानी सबसे पहले जो आपको दिखे वो टेंथ की मार्कशीट दिखना चाहिए, उसके बाद फिर सनद दिखना चाहिए। फिर आपको सेकंड नंबर पे क्या रखना है, मतलब अगले नंबर पे अगर जैसे आप फॉर्म उस समय भर रहे थे तो एडिशनल क्वालिफिकेशन आप डाले होंगे, अगर ट्वेल्थ डाले होंगे या तो कुछ और एडिशनल क्वालिफिकेशन, तो आप उसको DV में लगा सकते हैं। तो उसके बाद आप इसको रखिएगा एडिशनल क्वालिफिकेशन को, ठीक है। नहीं डाले हैं तो उसके बाद टेंथ के बाद आप ट्वेल्थ रखिएगा, ट्वेल्थ, उसके बाद ट्वेल्थ की जो मार्कशीट और सनद दोनों एक ही में आती थी पहले, और उसके बाद देखेंगे आप तो मार्कशीट और सनद एक ही में होगी, यानी उसके बाद पहले हाई स्कूल का, फिर उसके बाद इंटर का रखना है। फिर उसके बाद आपको क्या लगाना है, आईटीआई की मार्कशीट लगाना है, आईटीआई की मार्कशीट, फिर आईटीआई की सनद, यानी आपका तीन स्टेप क्लियर हो गया। ध्यान से देखिएगा, बिल्कुल भी यहाँ पर स्किप मत करिएगा। पहले पे आपकी हाई स्कूल की मार्कशीट सनद, दूसरे पे इंटर की मार्कशीट, तीसरे पे यहाँ पर आईटीआई की मार्कशीट और सनद हो जाएगा। अब आते हैं चौथे सेक्शन पे। चौथे नंबर पे आपको क्या रखना है, चौथे नंबर पे आप रखेंगे चरित्र प्रमाण पत्र। चौथे नंबर पे आपको रखना है चरित्र प्रमाण पत्र, और वो भी चरित्र प्रमाण पत्र जो है वही मान्य होता है जहां आपने लास्ट क्वालिफिकेशन आपने की है, यानी आपने ये I T I base vacancy ये है तो आप जो है आईटीआई का अगर जो है जहां से आईटीआई किए हैं, अगर अभी भी यहाँ पर कैरेक्टर सर्टिफिकेट नहीं बनवाए हैं तो कैरेक्टर सर्टिफिकेट आप बनवा लीजिए, वहाँ से वो मान्य होगा, मतलब कि लास्ट क्वालिफिकेशन वाला कैरेक्टर सर्टिफिकेट ही मान्य होता है। बात करें यहाँ पर जो एक जन्म प्रमाण पत्र की बात कर रहा है कि जन्म प्रमाण पत्र यानी बर्थ सर्टिफिकेट की, तो जो आपका टेंथ का सनद होता है वो बर्थ सर्टिफिकेट का वर्क करता है। तो आपका टेंथ का जो सनद है वही आपका बर्थ सर्टिफिकेट हो गया, और कोई दिक्कत नहीं है। काफ़ी लोग कमेंट कर रहे थे कि यह बर्थ सर्टिफिकेट कहाँ से बनवाएं, तो आपका जो टेंथ का सनद है वही काम करेगा। तो इतना आपने देख लिया। उसके बाद आप, आपको क्या करना है, अब नेक्स्ट जो आपको रखना है डॉक्यूमेंट, वो आपको रखना है नेक्स्ट डॉक्यूमेंट आपको रखना है, यहाँ पर आपका हाई स्कूल की मार्कशीट सनद, इंटर की मार्कशीट, आईटीआई की मार्कशीट सनद हो गया, उसके बाद बर्थ सर्टिफिकेट, फिर कैरेक्टर सर्टिफिकेट, फिर जाति निवास रखना है आपको, यानी जाति प्रमाण पत्र वो भी उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा जो बना है उसको आपको रखना है। ऐसा नहीं कि जब आप फॉर्म भर रहे थे तब का, तो आप लेटेस्ट में जो बनवाए होंगे उसको आप रखिए, अगर नहीं बनवाए तो आप लेटेस्ट बनवा लीजिए। तो जाति प्रमाण पत्र जो है अभी लेटेस्ट का चाहिए तो आप लेटेस्ट जो है बनवा लीजिए। और उसके बाद निवास प्रमाण पत्र यानी डोमिसाइल सर्टिफिकेट, डोमिसाइल भी आपका चाहिए। बाकी इनकम का कोई लोचा नहीं, इनकम सर्टिफिकेट का यहाँ पर कोई बात नहीं है, इनकम सर्टिफिकेट नहीं चाहिए। तो वैसे अगर आप अप्लाई करेंगे तो बनवा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप सर्टिफिकेट साथ में रखे रहिएगा, अगर कोई ज़रूरत पड़ती है तो आप उसको लगा सकते हैं, बाकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर जो आगे आपको क्या सेगमेंट में यहाँ पर जोड़ना है। अगला यहाँ पर आपको अगले सेगमेंट में आपको जोड़ना है यहाँ पर जो आपके पास होगा आधार कार्ड। तो आधार कार्ड का फ़ोटो कॉपी आपको ले लेना है, यानी जैसे सब सेट बनाएंगे तो आधार कार्ड का भी आप फ़ोटो कॉपी करवा लीजिए, चार सेट इसका भी बनवा लीजिएगा। फिर उसके बाद आप जो है यहाँ पर पैन कार्ड, तो पैन कार्ड वैसे आवश्यक नहीं है, लेकिन आप रख लीजिए, डॉक्यूमेंट का एक हिस्सा है। तो उसके बाद आप रखे रहेंगे, अगर आवश्यकता लगेगी तो उस समय आप दे सकते हैं, अगर नहीं आप करवाए रहेंगे तो कहाँ से देंगे। तो आप जो है इसको करके रखिएगा, ज़्यादा नहीं, आप जो है चार कॉपी इसका भी करवा लीजिएगा। और उसके बाद आप चार फ़ोटो बनवा लीजिए। वैसे फ़ोटो आप और ले लीजिएगा, चार फ़ोटो की यहाँ पर आवश्यकता बोला है, मतलब दो फ़ोटो अटेस्टेड लगेंगे और दो फ़ोटो जो है अनअटेस्टेड लगेंगे। तो चार फ़ोटो के लिए यहाँ बोला है, लेकिन आप जो है दस बारह कॉपी बनवा लीजिएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो ये सब चीज़ें तैयार रखिए। बाकी जो है आप लोग कह रहे थे कि वहाँ रेफरेंस नंबर वगैरह जो ट्रांजैक्शन आईडी का, अगर वहाँ पे जो फॉर्म डाउनलोड करके वहाँ पर कोई ऐसा चीज़ आ रहा है तो उसके बाद आप उसको, अगर आपके पास नहीं तो उसको आप छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। वहाँ पर जो है आयोग द्वारा कुछ ना कुछ आपके लिए जो है वहाँ पर बताया जाएगा उसके बारे में। तो अगर आपके पास नहीं है रेफरेंस नंबर तो उसका ट्रांजैक्शन आईडी का, तो उसको आप छोड़ दीजिए, स्किप कर दीजिए। तो बस यहाँ पर देखिए हमने इतना बताया, इतना डॉक्यूमेंट आप अच्छे से रेडी कर लीजिए। और जितना भी उसमें अगर कोई कोई त्रुटि ना हो, क्योंकि उसमें साफ साफ शब्दों में लिखा है जब आप फॉर्म भर रहे थे अगर उसका वहाँ से जो है मैच करवाया जाएगा डॉक्यूमेंट में, अगर कोई भी गलती पाई जाती है तो आपको तुरंत डिबार कर दिया जाएगा, डिसमिस कर दिया जाएगा, हटा दिया जाएगा। तो आप इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखिएगा, डॉक्यूमेंट को बिल्कुल जो है सीरियल वाइज लगाइएगा। और उसके बाद जो है जैसा आपने नाम जो है हाई स्कूल हाई स्कूल वगैरह में है और उसके बाद आपके फॉर्म में है, वैसे ही नाम जो है आप फॉर्म को फिल करते समय भरिएगा। और फॉर्म कैसे भरना है इसका नेक्स्ट वीडियो लाएंगे, क्योंकि एक ही वीडियो में वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, क्योंकि उसमें चार पांच फॉर्म भरने हैं तो वीडियो काफ़ी लंबा होगा। तो नेक्स्ट वीडियो का आप लोग वेट करिए, नेक्स्ट वीडियो में बिल्कुल हम बताएंगे डिटेल्स के फॉर्म कैसे भरना है और एकदम त्रुटि मत करिएगा। तो आप बिल्कुल ये सब चीज़ तैयार रखिए, बाकी जो है आपके लिए वीडियो आएगा, तब तक ये सब डॉक्यूमेंट तैयार रखिए, ठीक है। ये सब डॉक्यूमेंट आप तैयार करके रखेंगे तो फॉर्म आपको केवल भरना रहेगा। तो उसके बाद जैसे ही फॉर्म आ जाएगा, फॉर्म का एक एक सेट उसका भी तैयार करना है, तो सब कुछ साथ में लगवाना है, ठीक है।
तो बस आज की वीडियो में इतना ही। बाकी फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो का आप वेट करिए, फॉर्म को कैसे भरना है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।